दोस्तों, बहुत से समय पहले क्या हुआ करता था कि अगर पति के खिलाफ, पति के घर वाले रिश्तेदारों के खिलाफ अगर पत्नी थाने में जाके बस इतना बोल देती थी कि मुझे पति पति के घर वाले रिश्तेदार ये सभी है जो परेशान कर रहे हैं, दहेज को लेके है जो मुझे यातनाएँ देते हैं, मुझे है जो प्रताड़ित करते हैं, मेरे साथ में है जो मारपिटाई करते हैं, मुझे है जो ये सारे घर से बाहर निकाल दिए हैं, तो इन सभी के ऊपर है जो आईपीसी 498 का मुकदमा दर्ज होना चाहिए, एफआईआर है जो होनी चाहिए। यहाँ पे पत्नी का इतना बोलने मात्र से है जो यहाँ पे पत्नी का पूरा साथ दिया जाता था और इन सभी के खिलाफ है जो एफआईआर हो जाया करती थी और ऐसे मामलों के अंदर है जो इनकी तुरंत गिरफ्तारी भी हो जाया करती थी और जमानत भी है जो इन सभी को नहीं मिला करती थी, यानी कि इतना सख्त है जो यहाँ पे ये केस चलता था। लेटेस्ट में आपको एक ऐसा जजमेंट बताने वाला हूँ, तो इसके जरिए से है जो आईपीसी 498 का पूरा प्रोसीजर बदल गया है और यहाँ पे आपको है जो बहुत बड़ी है जो राहत मिली है। तो किस तरीके से राहत मिली है, किस तरीके से है जो प्रोसीजर बदला है, ये पूरी जानकारी मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, कहीं से भी है जो वीडियो को स्किप नहीं करना है, नहीं तो कोई भी जानकारी है जो समझ में नहीं आएगी। ये आपका अपना चैनल है, इसको अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो welcome दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Advocate Jitendra. पर आजकल क्या होता है कि पत्नी की है जो डायरेक्टली एफआईआर नहीं होती है, पहले होता है काउंसलिंग या फिर पहले होगा मीडिएशन, फिर उसके अंदर देखा जाएगा कि यहाँ पे गलती किसकी है, ये मामला चलने लायक है या फिर नहीं है, फिर उसके बाद में है जो एफआईआर होती है या फिर कंप्लेंट केस है जो फाइल होता है। तो इस तरीके से है जो प्रोसीजर आगे बढ़ता है। और आजकल आईपीसी 498 के नॉर्मल मामलों के अंदर कोई गिरफ्तारी वगैरह भी है जो नहीं हुआ करती है, और अगर पति पक्ष के द्वारा कोई बेल वगैरह यानी कि जमानत भी अगर ली जाती है तो वहाँ पे बेल यानी कि जमानत के अंदर भी है जो किसी को दिक्कत नहीं आती है। तो इस तरीके का है जो अभी आसान प्रोसीजर हो गया है, यानी कि बहुत ज़्यादा है जो पति पक्ष को आजकल राहत मिली है, क्योंकि ऐसे है जो फॉल्स यानी कि झूठे मामलों की तादाद है जो दिनों दिन बढ़ी है। माननीय सुप्रीम कोर्ट तक भी है जो आईपीसी 498 के बहुत ज़्यादा झूठे मामले गए हैं। तो इसके ऊपर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इतना तक कहा है कि आजकल जो पत्नियां हैं वो है जो आईपीसी 498 का मिसयूज कर रही है, हथियार की तरह है जो इस्तेमाल कर रही है, न कि इसका उपयोग कर रही है। यानी कि पत्नी के उपयोग के लिए है जो आईपीसी 498 सेक्शन बना था, अगर उसके साथ में गलत होता है तो वो है जो इस सेक्शन के तहत जो न्याय ले सकती है। पर आजकल है जो पत्नियां उल्टा कर रही है, पति पक्ष को है जो प्रताड़ित कर रही है, झूठा केस है जो फाइल कर रही है। तो यहाँ पे है जो इन सारे मामलों से है जो पति को आजकल राहत मिलने लगी है। झूठे मामलों के अंदर है जो पति पक्ष को ज़्यादा कुछ है जो प्रताड़ित नहीं होना पड़ता है। और दोस्तों, बहुत से मामलों के अंदर तो ये देखने को मिलता था कि अगर जिनकी गवर्नमेंट जॉब है और उनके ऊपर अगर आईपीसी 498 का केस दर्ज हो गया है और उनके डिपार्टमेंट को अगर इस मैटर का पता चल गया है कि इनके ऊपर है जो केस दर्ज हुआ है, तो उनका डिपार्टमेंट है जो उनको सस्पेंड भी है जो कर दिया करता था। कई मामलों के अंदर तो ये हुआ करता था कि अगर जिनकी जॉब लगने वाली है तो यहाँ पे 498 केस की वजह से है जो उनकी जॉब भी है जो रोक दी जाती थी, यानी कि नियुक्ति है जो उनकी रोक दी जाती थी।
तो इस मामले के अंदर भी ऐसा ही होता है कि आईपीसी 498 केस के अंदर है जो एक पति के रिश्तेदार का नाम होता है और उनकी है जो जॉब लगने वाली होती है, उनकी है जो नियुक्ति आ जाती है। पर यहाँ पे आईपीसी 498 केस की वजह से है जो उनकी नियुक्ति है जो डिपार्टमेंट के द्वारा रोक दी जाती है। तो यहाँ पे इनके द्वारा है जो हाई कोर्ट के अंदर जाया जाता है कि इस तरीके से ये है जो मामला मेरे ऊपर चल रहा है, ये मामला है जो झूठा है और मैं है जो इनका रिश्तेदार हूँ, तो इस तरीके से है जो मेरी नियुक्ति रोकी गई है। तो यहाँ पे हाई कोर्ट के द्वारा है जो मामले को देखा जाता है, ये है जो कहा जाता है कि इनका है जो डायरेक्टली इन्वॉल्वेशन है जो इस केस के अंदर है ही नहीं, ये है जो मुख्य आरोपी है ही नहीं और इनके खिलाफ है जो कोई सबूत भी नहीं है और ये है जो एक मैट्रिमोनियल मामला है। तो ऐसे मामलों के अंदर है जो बिना वजह किसी की जॉब है जो नहीं रोकी जा सकती है। अगर उसके खिलाफ है जो डायरेक्टली मामला बनता ही नहीं है, उसके अगेंस्ट अगर सबूत है ही नहीं, तो यहाँ पे बिना वजह है जो उसकी जॉब इस तरीके से रोकना है जो ठीक नहीं होगा। तो यहाँ पे दिल्ली पुलिस को यानी कि जिस डिपार्टमेंट के अंदर इनकी जॉब लगने वाली थी उसको है जो यहाँ पे हाई कोर्ट के द्वारा ये डायरेक्शन दिया जाता है कि इनको है जो तुरंत नियुक्ति दी जाए, यानी कि जल्दी से जल्दी है जो इनको नियुक्ति दी जाए। तो इस तरीके की राहत है जो यहाँ पे इनको मिलती है। तो जानकारी यहाँ पे समझ में आ गई होगी कि अब है जो आईपीसी 498 के प्रोसीजर के अंदर है जो बहुत ज़्यादा बदलाव है जो देखने को मिल रहा है, यानी कि अगर आपके ऊपर झूठा मामला दर्ज होता है तो आपको है जो परेशानी का बिल्कुल भी है जो सामना नहीं करना पड़ेगा। तो इस जजमेंट की डिटेल है जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है, आप लिंक पे क्लिक करके जान सकते हैं कि मामला क्या है, आपके अच्छे समझ में आ जाएगा। जानकारी समझ में आ गई होगी तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और शेयर भी करिए जो और लोगों तक जानकारी पहुँच सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।